अब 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 और यह खास वर से रूरल और पूर फैमिली के बच्चों के लिए जे इई और निट की प्रिपरेशन के लिए सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है जे इस्ट एक्जाम डेट्स जो है वो कुछ इस तरीके से है वर कोवर्मेंट और एड़ेट स्कूल्स हमके लिए एक्जाम डेट्स जो है वो तुबर 16 के बाद वो चेक कर सकते हैं और रिश्टेशन कर सकते हैं लेपसाइट है दक्षिना.org या जेडिस्ट्फ इंविटेशन को होगा सेलेक्शन प्रोसेस जो है जेडिस्ट के लिए कुछ उस तरीके से है गोर्मेंट और एड़ेट स्कूल्स के लिए स्टेप वन अपने एडिविटी चेक करें स्टेप टू सोट लिस्टिंग विल बेस्ट उन बेस्ट उन दे काट-टॉप मैंशन एप्लिकेशन यह दो युजए बाएंगर 25 जीओन बेस्ट उन आप्यर टो आंपने बाएंगा फुलिए प्लीफट है गोर्म्स पुल्स के लिए अपने होंगे फॉर्म्स देप टॉटितॉम्ट फ्लीफ सेले एडिटिस नविटेश्ट के लिए जो आपका विल आपने होंगे लिए शिन एस्टी 2025 में अफ्टेर होगे दक्षिना की वेब साइट पर रहेगा Step 6 में 2nd round of shortlisting के बाद जो की JDST 2025 exam performance के बाद के बाद इंट्रीवी होगा और document verification के बाद Step 7 में students वाँगी selected after the interview round will be offered as दक्षिना 1 year scholarship और जो बच्चे इंट्रीवी में select हो जाएंगे वो उनको दक्षिना की 1 year scholarship मिलेगी eligibility criteria के अगर बात करते हैं तीन में criteria है school currently जो वच्चे class 12 science में किसी कौर्माइंट या इडिट स्कूल में पढ़ रहे हैं वो इसमें clear हो सकते हैं और उनके board exam जो है माई 2025 तर कॉंपिक में इस दो Marks cut off के पर हम बात करते हैं aggregate marks जो है math and science में class 10 वो category wise अलग अलग हैं engineering male के बात के अलग गया जो जोगे 85% EWS OBC के अलगए 80% SC के 70% ST के 65% or physically फ़या प्चंप गया 55% for engineering female के बात के अलग गया 90% EWS OBC के 75 SC के 65 ST के 60 or 50 के बात के 55 for medical के बात के अलगए 80% EWS OBC 75% ST के 60 or 50 के 55 और physically disabled 50% income जो है वो family की टूलेट से कम होनी चाहिए selection process for the JST for JNB school students, JNB school students के प्रोसेस है वो कुछ तरीके से step 1 student will be invited for the JST based on class 12 term first result, first step में class 12 का term first result है इसकी best term को invitation मिलेगा और यह जो invitation list है वो number 5 तब complete होनी है step 2 में जो students criteria को fulfill कर रहे होंगे उनको scholarship application form जो है 25th नौबर तक complete करना होगा step 3 के अंदर application form बढ़ने के बाद में जो students qualified होंगे वो mock test के लिए जाएंगे step 4 में जो qualified students होंगे mock test के बाद वो admit card के साथ JST 2025 में appear होंगे जो की online mode में होगा जो इसके assigned test center पर होगा जो उनके mobile phone के साथ होगा December 15 को step 5 में second round of sword listing के बाद में उनका interview और document verification होगा और finally जो बच्चे interview में सफ़ल होंगे उनको दक्षिन अप्रावानियर scholarship में लेगा EMRS के लिए जो है वो कुछ इस थरीके से है जो step 1 है वो class 12 term result 1st के best पर complete किया जाएगा और यह जो invitation list है December 20 तर complete होनी है second step में जो बच्चे eligible होंगे वो scholarship application form submit करेंगे 10th January 2025 तर step 3 में application form fill up किया जाएगा और स्टूर्ट स्मोग टेस्ट के लिए अप्लाइ करेंटे यह स्टेप फॉर्थ में के लिए JDST जो है वो टेस इंटर पर 19th January 2025 को होगा और स्टेप फिफ्ट में second round of short listing के बाद में इंट्रीव डोक्योंड वरिफिकेशन होगा और लास्ट में बनेट स्टोलर्शिप इन्स्टूक्शन को देखने हैं और देखने के बाद में ऊपने अट्रीड नोबाइल फॉल्स से टेस्ट जो हर दे सकते हैं और MOOC test के लिए भी आपयर वाना है MOOC test and JST format the duration of each of the test will be 3 hours MOOC test का जो duration वो 3 hours रहेगा MCQ4 मेर्ट केसिंस रहेंगे section 1st मेरोजिकल रिजनी section 2 मेर्मेटिक्स और बायलोजी section 3 मेर्फिजिक्स section 4 मेर्ट केमेस्ट्री हर राइट आंसर के लिए 5 marks award होंगे और 2 marks जो है वो तोंग आंसर के लिए पार्ट लिए जाएंगे नेगिटिव मार्टिंग है engineering students जो है वो mathematics और medical students जो है वो biology को अटेक करेंगे candidate is required to attend positive marks in subject और candidate सब्सक्राइब के अगर हम बात करते हैं तो फीजिक्स के अंदर active motion project motion elective motion electrostatics capacity electricity and magnetism magnetism and matter electromagnetic induction alternating current geometrical optics and instrument web optics chemistry की बात करें model concept IPC nomenclature solution qualitative property electrochemistry chemical genetics production compound hyalurkans, hyalurins, alpha, ether and phenol, aldehyde and phytone parboxylic acid and its derivative mathematics figure बात करते types of relation function inverse studentometry function matrix and determinants limits continuity and derivative derivative application of derivatives indefinite integration definite integration its application differential equation vectors and 3d biological बात करते sales the unit of life cell cycle and cell division biomolecules sexual reproduction flowering plant human reproduction reproductive health principle of inheritance molecular basis of inheritance origin and evolution human health and disease biotechnology principle and process biotechnology and its application logical reasoning verbal number series letter series analysis cause and effect verbal classification blood relation logical sequence of words and direction sense test logical venn diagram data sufficiency coding decoding assertion reason analyzing arguments logical problems course of action matching definitions symbolism statement and assumptions non-verbal imaging series construction of shapes classification picture analogies rule detection is the flowchart for one-year scholarship process thank you reference please share it maximum so that the needy students can be benefited and please subscribe subscribe subscribe